जब ये साल शुरू हो रहा था ना, तो कई सोशल मीडिया प्लाटफॉम्स और बड़े-बड़े इंफ्लूएंसर्स एक ही बात कह रहे थे कि ये साल आपके जिंदगी का सबसे बड़ा और सबसे बहतरीन साल होने वाला है लेकिन अगले कुछ ही महीनों में एक अंजाने, एक अंसुने वाइरस ने सब की जिंदगी बदल दी सारे प्लान, सारे सपने, सारे प्रोजेक्ट सब धरे के धरे रहे गए स्कूल बंद, कॉलेजेज बंद, दुकाने बंद, दफ्तर बंद या फिर यूं कहूं कि जिस तरह हम लोग जिंदगी जी रहे थे, वो जिंदगी ही बंद किसी को अगले वक्त की रोटी की चिंता सताने लगी और किसी को भारी भरकम EMIS की अब COVID-19 एक ऐसी सिचुएशन है जिससे अकेले तो कोई भी नहीं लड़ सकता, भले ही वो विश्व की सूपर पावर हो, बड़ी-बड़ी फामा कंपनीज हो, इंडस्रिलिस्ट हो या फिर एक आम आदमी लेकिन अगर साथ मिलकर कदम बढ़ाया जाए, तो क्या मुम्किन नहीं है? दोस्तो मैं हूनिदी और आम तोर पर इस चैनल पर मैं आपसे किताबों के बारे में बात करती हूँ, लेकिन लास्ट वीक हमारी किताबी ग्यान फैमिली के एक मेंबर कुल्दीट ने मुझे रियालाइज कराया कि मैंने अब तक कोविड-19 के बारे में बात क्यों नहीं करी So thank you Kuldeep for waking me up and for encouraging me to talk about this pandemic. बात करने इसलिए जरूरी है क्योंकि इतनी सकती, इतनी awareness के बाद भी COVID के cases बढ़ रहे हैं, यानि हम में से कोई ना कोई अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रहा है. आज की एपिसोड के थू में एक बात आपको क्लियर कर दू कि अगर COVID कंट्रोल नहीं हुआ, तो ये economy, आपके सपने, आपकी social life, nothing will get back to normal. तो चली एक बार फिर समझते हैं कि क्या बिमारी है और इससे कैसे बचा जा सकता है. COVID-19 एक hybrid virus है जो की droplets के थू फैलता है, यानि जब आप खासते हैं, जब आप छीकते हैं, तो ये virus दूसरों तक पहुँचता है. अब क्योंकि इसके symptoms एक आम सर्दी खासी, एक normal flu जैसे हैं, इसलिए इस virus को पहचानना बिना test कि ये बहुत मुश्किल हो जाता है. देखे, जैसे ये virus आया और जिस तरह ये फैला, उसके लिए ना हम तयार थे और ना हम आज भी तयार हैं, और क्योंकि इस virus का कोई इलाज हमारे पास नहीं है, तो अगर mass outbreak होता है, तो लाखों लोगों के जान जाएगी जिसमें आप और मैं भी हो सकते हैं, तो अब हमारे पास क्या solution बचता है, the only solution available right now is to take precautions, बहुत से लोगों को लग रहा है कि मेरी immunity तो बहुत स्टॉंग है और मुझे पुछ नहीं हो सकता, तो बहुत अची बात है, भगवान करे ऐसा ही हो, लेकिन अगर आपको वाइरस हो गया ना, तो फिर आपकी एक चीक, एक हासी, एक बट I have seen so many people, जिनको मास्क पहन के सांस गोट रहा है, उनको आफ़त आ रही है, जब आप सडकों पर निकल रहे हैं, बिना मास्क पहने, बिना distance maintain किये, तो पुलिस आपको इसलिए कंट्रोल कर रही है, कि कहीं आपकी लापरवाई की वज़ा से, लाखों लोगों की जान खत करते हैं, सोशल बटरफलाई की तरह हवा में मुहा मुहा करते हैं, ये सब तुरंत बंद कीजे, अगर आपको वाकई किसी से मिलकर खुशी हो रही है, तो आपकी आखों के चमक, आपका एक प्यारा सा नमस्ते वो message convey कर देगा, so no touching please, secondly, अगर आप घर पर हैं, आप हैं, तो मास्क पहनने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको हलका सा भी लग रहा है कि मुझे सर्दी हो रही है, या मुझे खासी हो रही है, तो तुरंत मास्क पहनी और फैमिली मेंबर से distance maintain कीजे, अगर आपका घर छोटा है, तो कोई चिंता की बात नहीं है, एक क में से कुछ ऐसे पढ़े लिखे अनपढ़ हैं, जो पूरी दुकान के sanitiser लाके अपने घर में रखकर बैठे हैं, आपको एक सिंपल सी बात क्यों समझ नहीं आ रही, कि अगर आपने खुद को सर से पाऊं तक भी sanitize कर लिया, लेकिन कुछ ऐसी चीज छूली जो infected इंसान ने चू रखी है, तो आप तक infection आएगा ही आएगा, so please stop holding masks and sanitizers at your home. अगर आपके पास sanitizer नहीं है, तो चिंता की कोई भी बात नहीं है, साबून से अच्छी तरह जैसे steps बताये गए हैं, उन्हें follow करकर खूब देर तक अपने हाथों को धोईए, purpose virus भगाना है, sanitizer लगाना नहीं, फिर अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं कुछ समान लेने के लिए, तो जो समान आप बाहर से ला रहे हैं, उसे please सीधा फ्रिज में मढ़ डालिए, फल और सबजियों को धोकर रखिए, और किसी भी family member से मिलने से पहले एक बार फिर अपने हाथ और मूँ अच्छी तरह द से पुष कीजिए, अगर आपको अचानक से छीख आ जाए और आपके पास मास्क भी नहीं है, तो हात में छीखने की बजाए या किसी के मूँ पर छीखने की बजाए, अपना मूँ अपनी स्लीज से कवर कीजिए, करोना से बचने का सबसे बहतरी तरीका है कि जितना हो सके अपने घर में रहिए और healthy खाना खाईए. Exercise जरूर करनी है क्योंकि exercise से immunity बढ़ती है और इस virus से लड़ने के लिए हमें immunity की सक्त जरूरत है. जो लोग आपको बता रहे हैं कि आप अद्रक खाईए, लहसुन खाईए, निम्बू का इस्तमाल कीजिए, टर्मरिक का इस्तमाल कीजिए, वो लोग ठीक कह रहे हैं क्योंकि ये ingredients naturally antiviral हैं जो आपकी immunity को boost करते हैं. जब आप पानी पीएं तो कोशिश कीजिए कि गरम पानी पीएं क्योंकि गरम पानी में ये virus multiply नहीं होता है, मतलब ये virus बढ़ता नहीं है. एक बात जिसका आपको खास ध्यान रखना है वो ये, कि हो सकता है घर में रहने के वज़े से आपको प्यास कम लग रही हो, लेकिन आपको regularly पानी पीते रहना है, क्योंकि कहीं ऐसा नहीं हो कि आप करोना से बच जाएं और आपको dehydration हो जाएं, क्योंकि अगर dehydration हो गया, तो इलाज के लिए बाहर ही निकलना पड़ेगा, जिससे हम बचना चाह रहे हैं, जब आप घर से बाहर निकलते हैं, तो प्लीज लोगों से एक की जगा दो मीटर की दूरी मिंटेन कीजिए, क्योंकि डिपेंडिंग उन हाव पीपल लाफ, हाव दे टॉक, हाव दे शाउट, ये वाइरस दो मीटर तक जा सकता है, तो प्लीज डिस्टेंस मेंटेन कीजिए, और इस वाइरस की इनिशल सिंटम नजर आने में 5 से 15 दिन तक का समय लग जाता है, इसका मतलब है कि अगर किसी इनसान से आप बात कर रहे हैं, जो दिखने में बिलकुल नॉमल हैं, वो एक क अपनी जान खत्रे में डाल कर लाखों लोगों की जान बचाने में लगे हैं, उनका प्लीज सहीओ कीजिए, अपने घरों में रहिए, इन सिंपल प्रिकॉशन को फॉलो कीजिए, सोशल डिस्टेंसिंग की कोई भी ज़रूरत नहीं है, अपने फैमिली मेंबर से, अपने फ तब तक खाना वेस्ट करने से पहले किसी भूखे को खाना खिलाने के बारे में जरूर सोचिए, और सपने देखना बिलकुल मत छोड़ी,